मैं अभी राजभवन से वापस आया हूँ, मान्य लेटेनन गवरनर साहब से मेरी मुलाकात हुई मुलाकात के दोरान मैंने उन्हें नैशनल कॉंफरेंस, कॉंग्रेस, CPM, आमादमी पार्टी और जिन इंडिपेंडन्स के तरफ से नैशनल कॉंफरेंस को समर्थन की चिठी मिली है उन्हें उन चिठीों को मैंने लेटेनन गवरनर साहब के हवाले की और उनसे गुजारिश की कि जल्द से जल्द वो तारीख मुकरर करें ताकि यहां ओथ लिया जाए और लोगों की चुनी हुई हकूमत अपना काम संभाले किस तारीख को से ओथ सेर्मनी का होगी अब यह लंबा सिलसला रहेगा क्योंकि ऐसा नहीं है कि एक अलेक्टिट गवर्मन्ट को दूसरे अलेक्टिट गवर्मन्ट का जो है मैं तबदील होगा सेंट्रल रूल है यूनियन टेरिट्री है और गवर्मनर साशप को अपने काज़ तयार करके पहले राश्च्त पती भवन भेजने है राश्च्त पती भवन से वो फिर हो मिनिस्ज़ी में जाते हैं हो मिनिस्ट्री अपना उसमें प्रोसीजर करके वो जो उनको अपनी कागजी कारवाई करनी होती है वो सारा करके वापस आजाता है तो फिलहाल हमें ये कहा गया है कि इसमें दो-तीन दिन तो लगी जाएंगे तो अगले हफ़ते ट्यूजडे वेंजडे से पहले मुझे उमीद नहीं है उमीद की जा रही है कि अगर ये सारा जल्दी हो जाता है तो वेंजडे को हम ओच सेर्मनी यहां कर लेंगे अभी वो आप फारुक साब से बात करिए इंडिया ब्लॉक के लीडर वो है और इंविटेशन अगर जाएंगे तो उनके तरफ से जाएंगे मुझे जिनको इंवाइट करना होगा वो अपने तरफ से मैं कल बैठके उन्हें जो है दावत दूँगा लेकिन फिलहाल तो अब ओथ की तियारी हो रही है से आज को हमें स्लिजर भी मनने आए तो क्या कोई डिमांज या कुछ ने ने डिसकॉशन तो हमारी हो रहती ही है हम मिलके हकूमत बना रहे हैं उनका जो है लेटर ओफ सपोर्ट हमें हासल हुआ है और उन्होंने आज अपनी बैठक की उनकी अपनी बैठक में उन्होंने सब्सक्राइब काफी इंडिपेंडेंट का रहे हैं और जो बाकी है वो भी जॉइन करेंगे ऐसा कुछ नब ऐसी बात नहीं है यह आम तोर पर वही लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं जो पहले भी हमारे साथ जुड़े हुए थे एकाद को छोड़के यह सारे वही हैं जि जीत गए अब वो अपने नैशनल कॉंफरेंस के साथ में वापस आना चाहते हैं और एकाद ऐसा है जो नैशनल कॉंफरेंस में रहके हमारे साथ एक नही रिष्टा काइम करना चाहता है जिसकी हमने सरहाना की जिसकी हमने जिसको हमने वेलकम किया और इन्हें लोगों के वो कि विज बिखारा में एंसी के वोकर्स जो है वैंडलिजम कर रहे हैं अब मुझे कुछ नहीं कहना इसमें यह अब अब किसी तरह का सबूत है तो पेश करें जिनके खिलाफ इल्जाम लगे हैं वो तो उनके खिलाफ अब केस करने के लिए तैयार हैं डेफरमेशन के अब यह को फैसला करने दीजे कौन सही है कौन गलत जम्मू डिविजन के इग्नोरेंस का एक बड़ा आरोप लगे हैं अब कोई